theth haryana देखण और सुनने वाले ने जुगाड़ी पत्रकार pawan gill की राम राम। हरियाणा के कैथल में सोमवार को पूर्व उप प्रधानमंत्री स्वर्गीय देवी लाल की जयंती पर इंडियन नेशनल लोकदल ने सम्मान दिवस रैली का आयोजन किया। इस रैली के जरिए दो दशक से सत्ता से बाहर चल रही इनेलो ने मजबूती के साथ शुरुआत का बिगुल बजाया। पूर्व मुख्यमंत्री व पार्टी सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला ने इस रैली में अपने छोटे बेटे और विधायक अभय सिंह चौटाला को अपना राजनीतिक उत्तराधिकारी घोषित किया। इनेलो सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला ने मंच से कहा कि अभय को तुम्हें सौंप रहा हूं, इसका हाथ पकड़ लो और इसे कामयाब बनाओ। मेरा आशीर्वाद हमेशा इसके साथ रहेगा। अगर कोई गलती करेगा तो इसके कान खींच दूंगा। ओम प्रकाश चौटाला के इस बयान के बाद मंच पर उपस्थित सभी नेताओं ने अपने संबोधन के दौरान अभय सिंह चौटाला को भावी मुख्यमंत्री कहकर संबोधित किया। इनेलो सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला ने कहा कि अब परिस्थितियां बदलने वाली हैं, जनता को अब लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। प्रदेश में अब इनेलो की सरकार बनेगी तब हर घर में बुजुर्ग को पिचहत्तर सौ रुपये पेंशन दी जाएगी। हर महीने हर घर में एक सिलेंडर व ग्यारह सौ रुपये दिए जाएंगे। इसके अलावा हर बच्चे को निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। वहीं पढ़ाई के दौरान बीमार होने पर बच्चे को मुफ्त इलाज दिया जाएगा। इसके अलावा बेरोजगारों को इक्कीस हज़ार रुपये बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। आपको बता दें कि ओम प्रकाश चौटाला के दो बेटे हैं, अभय सिंह चौटाला और अजय सिंह चौटाला। ओपी चौटाला और अजय चौटाला के जेल जाने के बाद उनके बेटे दुष्यंत ने जननायक जनता पार्टी अलग बना ली थी, जिसके बाद से चाचा अभय सिंह चौटाला और भतीजे दुष्यंत चौटाला के बीच वार प्रत्यारोप का दौर चलता रहा है। इसी बीच अब ओम प्रकाश चौटाला ने अभय सिंह चौटाला को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर उन्हें और मजबूत बना दिया है। अब इनेलो की कमान अभय सिंह चौटाला के हाथों में रहने वाली है, जिसके अब आने वाले चुनाव में वो और मजबूती से चुनावी मैदान में उतर सकेंगे। परिवर्तन यात्रा के जरिए अभय सिंह चौटाला प्रदेश की सभी विधानसभाओं में यात्राएं कर रहे हैं। अब पार्टी के बड़े फैसले लेने के लिए वो पूरी तरह स्वतंत्र होंगे। आपको हमारी ये छोटी सी रिपोर्ट कैसी लगी, लाइक शेयर कमेंट और theth haryana न्यूज़ को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें।